Very good morning CA inter वाले बच्चों। आज आपके लिए मैं मैं डिटेल्ड व्यू लेकर आया हूँ। डिटेल्ड रिव्यू हम करेंगे सब सीए इंटर की, जो हमारी CHARTBOOK है which is applicable for May 24 November 24 new syllabus CHARTBOOK है, उसकी हम पूरी की पूरी बात करने वाले हैं कि भाई इस CHARTBOOK में आपको क्या-क्या मिलेगा, कैसा क्या मिलने वाला है। सबसे पहली बात तो टोटल CHARTS हैं वो हैं आपके पास 306 CHARTS. इन 306 CHARTS में पूरा का पूरा आपका सिलेबस, भाई उससे ज्यादा आपको दो चीजें ज्यादा ही मिलेंगी, कम चीजें नहीं मिलने वाली हैं। तो पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ पर हमने कवर किया हुआ है। अब for example, incorporation of a company matters incidental thereto, section number 1 से लेकर 22 तक यहाँ पर कवरेज है। Along with this types of company वाला कंसेप्ट अवेलेबल है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन अवेलेबल है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन अवेलेबल है। वो डॉक्ट्राइन है हमारे constructive notice, indoor management, doctrine, lifting of corporate veil वाले कंसेप्ट, ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट इन्हीं सेक्शन में कवरेज है। अगर आप देखें तो भाई फर्स्ट चैप्टर जो है वो 40 CHARTS में खत्म होता है, क्योंकि नेक्स्ट चैप्टर 41 से स्टार्ट होगा। Prospectus, allotment of securities, share capital debenture coverage है, सेक्शन ये रहे आपके सामने। Acceptance of deposit by company 73 से लेकर 76 तक प्लस रूल 3 का भी कवरेज है, रूल 7 का भी कवरेज है यहाँ पर। रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस सारे के सारे कवरेज। मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन मतलब रजिस्टर रिटर्न्स, मतलब सेक्शन नंबर 88 से लेकर 122 तक का सारा का सारा प्रोविजन यहाँ कवरेज है। Dividend, books of accounts, auditors, foreign company के सेक्शंस अवेलेबल हैं आपके पास, एलएलपी के section, GCA, interpretation of statute और आपका प्यारा fema, ये भी अवेलेबल है। याद रखना साहब, इससे fema पढ़ने के बाद आपको कभी नहीं भूल पाना है कि भाई क्या-क्या था कंसेप्ट में। जितना इंस्टीट्यूट ने बताया है वो सारा का सारा कवरेज है। प्राइस आपके सामने मेंशन है हमारी वेबसाइट पर, मेक माई डिलीवरी पर अवेलेबल है, बाय टेस्ट सीरीज पर भी अवेलेबल है, जीरो इन्फी पर भी अवेलेबल है। और इन केस अगर आपको कहीं प्रॉब्लम होती है तो आप हमारी वेब, हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। किसी पर्टिकुलर चार्ट को आपको देखना है कि सर ने इस चार्ट को कैसे डिजाइन किया है, आप उस CHARTS का पीडीएफ भी मांग सकते हैं। चले, तो ये हमारे पास ओवरऑल कंसेप्ट है। ये हमारे पास COMPANY LAW का कॉन्सेप्ट है कि भाई क्या होता है, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल का कॉन्सेप्ट हो गया, ये section 3, 7, types of company का कॉन्सेप्ट है। अ, हो सकता है सब इंस्टीट्यूट का सेक्शन उन्होंने अलग कवर करा हो अलग पेज पर, हमारा पैटर्न अलग है, बट आपको सारी की सारी चीजें अवेलेबल होने वाली हैं, एक भी चीज नहीं छूटने वाली है। इनफैक्ट इंस्टीट्यूट से दो चीजें ज्यादा ही मिलेंगी मॉड्यूल से।
तो ये सारी की सारी चीजें अवेलेबल हैं यहाँ पर हमारे पास। अगर हम बात करें यार अपने पास कंसेप्ट में, तो, अ, ये तो पूरा का पूरा COMPANY LAW का हो गया। किसी पर्टिकुलर सेक्शन को अगर आपको देखना हो तो वो भी आप देख सकते हैं। Unlisted issue and redemption of preference shares, वो यहाँ पर कवरेज है। चार्ट 1, चार्ट 2 वो अवेलेबल है सेक्शन 56 में, वो अवेलेबल है सेक्शन 58 में, वो अवेलेबल है हमारे पास सारा का सारा। अगर आप इसको रिव्यू करना चाहोगे, बोनस शेयर सेक्शन 64, ये हो गया reduction of capital section number 67, buyback के शेयर एक चार्ट हो गया, दो चार्ट हो गया, सारी की सारी चीजें जो आप दिमाग में है। डिबेंचर का कॉन्सेप्ट क्या होता है, first chart, second chart, third chart, fourth chart, ये सारा का सारा चीजें अवेलेबल हैं। डिपॉजिट्स में ये देखो प्यारा सा रूल 3, डिपॉजिट्स में रूल 3, रूल 3-1 में क्या है भाई, रूल 3-3 में क्या है, रूल 3-2 में क्या है, कोई भी चीज छूटी नहीं है यार। रूल 3-4 क्या है, 3-5 क्या है, 3-6 क्या है, 3-8 क्या है, राइट। ये सारी चीजें आपको डिटेल में बताई गई हैं यहाँ पर। ये रूल्स भी कवरेज है और ये सेक्शंस कवरेज हैं। अगर आप देखना चाहो तो आपको ये सारी चीजें यहाँ पर मिल जानी है। <clears throat> ये हमारे पास पूरा का पूरा, अगर आप देखो यार कोरम में ब्यूटीफुली यार, यार आप ये देखो साहब, आपको हर एक चीज मिलेगी आपको हमारे CHARTS में, कोई भी सेक्शन हो। 103 के बाद हम पढ़ते हैं 112, 113, तो उसके बाद में लिंक करा गया है सेक्शन को, प्रॉक्सी का सेक्शन। ये है section 8, voting through electronic means का सेक्शन हमारे पास में है। ये सारी चीजें इसमें बताई गई हैं। और देखो 108 में कितने चार्ट हैं, first chart, second chart, third chart, fourth chart, fifth chart. दूसरी CHARTBOOK जो होती हैं और दूसरे फैकल्टीज वो क्या करते हैं यार, वो CHARTBOOK को बदनाम करते हैं। क्या करते हैं वो, सिंपल ब्लॉक्स बना दिए, इसमें कंटेंट डाल दिया, बस इनकी CHARTBOOK बन गई, राइट। इसको CHARTBOOK नहीं बोलते मेरे ख्याल से। CHARTBOOK वो होती है जिसमें एफर्ट्स दिखते हैं। अगर आप देखोगे अपनी वाली CHARTBOOK में तो आपको एफर्ट्स दिखेंगे कि भाई कंसेप्ट क्या है, जो दिमाग में छप जाए वो इंपॉर्टेंट है। दिमाग में आपके वो इमेज फिक्स हो जाना चाहिए कि भाई यहाँ पर ये वाला कंसेप्ट सर ने यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट लिखा था, तो चीजें इंपॉर्टेंट है, उसको बोलते हैं हम CHARTBOOK। ये हो गया 121। फिर आपका डिविडेंड वाला कंसेप्ट आएगा। डिविडेंड वाली अपन ने कंसेप्ट की बात कर ली है। ये सारी चीजें अवेलेबल हैं। अकाउंट्स, ऑडिटर्स हुआ, section 130, 131 voluntary revision of financial statements, NFRA का जिक्र है पूरा का पूरा, राइट। तो ये सारी की सारी चीजें अवेलेबल हैं। अब आपको हम fema का दर्शन करा दें कि भाई fema में क्या है।
fema की बात करें तो fema में हिडन्स रूल आ गया, ये तो ठीक है, जिसका बेसब्री से बच्चों को इंतजार है, दैट इज कॉल्ड fema. तो भाई ये है हमारा CA Inter के लिए fema को हमने डिजाइन किया है। ये आपका ओवरऑल डेफिनेशन पार्ट जो आपके मॉड्यूल में है, उससे एक ज़्यादा ही डेफिनेशन मिलेगी, repatriate to India, person resident बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, मान के चलें एग्जाम में 110% क्वेश्चन आने वाला है। पीआरआईआई कैसे आइडेंटिफाई करोगे, आपको इसके लिए प्रॉपर स्नैपशॉट दिया गया है, डेफिनेशन दी गई है। ये इंस्टीट्यूट का कॉपीड वाला मटेरियल है। Section 3, section 4, current account transaction, अ, ये पूरा का पूरा जिक्र है करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन का। देन सेक्शन 6 में कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन आएगा, ये पूरा का पूरा जिक्र है। First, second, third chart, prohibited transactions, ये सारी की सारी चीजें अवेलेबल हैं। ओवरऑल 304 CHARTS हैं आपके पास CA Inter में। कोई भी डाउट हो, कुछ भी हो, सब इस नंबर पर व्हाट्सएप करें, इस नंबर पर कॉल करें और अपनी favourite chart book CA Inter की लेकर इससे पढ़ाई चालू करें। डाउट्स के लिए हरदम अवेलेबल हैं, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आपने अगर CHARTBOOK हमारी ली है, आप बिल्कुल आपका स्वागत है। 100% डाउट सॉल्विंग कॉन्सेप्ट है हमारे पास। बुक अवेलेबल है, हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। वेबसाइट एड्रेस हमारा ये रहा। Make my delivery, zero in fee, buy test series, यहाँ पर सब जगह CHARTBOOK अवेलेबल है। फिजिकल फॉर्मेट में ऑर्डर करेंगे, 7 दिन 5 दिन में आपके पास डिलीवर हो जानी है। CHARTBOOK के साथ में Question bank हमने लॉन्च किया है। Question bank का कॉन्सेप्ट क्या है भाई? पहली बात तो इसमें सीए के questions, past examination, CS institute के क्वेश्चन, पास्ट एग्जामिनेशन सारे के सारे कवर हैं। मेरी ये उम्मीद है भाई इससे बाहर नहीं जाना चाहिए। अगर आप देखोगे तो फर्स्ट चैप्टर में कितने पेजेस हैं? 96 पेजेस में क्वेश्चन दिए गए हैं। अलॉटमेंट, हर चीज में क्वेश्चन, एलएलपी, fema, इंटरप्रिटेशन, GCA, और सिर्फ 590 रुपीज में ये बुक अवेलेबल है वेबसाइट पर, जिसमें 523 से ज्यादा पेजेस हैं। अगर आप क्वेश्चन देखना चाहोगे तो ये देखो क्वेश्चन, ये सारे के सारे सीए एग्जाम वाले क्वेश्चन हैं। और इसके बाद अगर मैं आपको ले चलूं तो यहाँ पर फिर आपको सीएस एग्जामिनेशन वाले क्वेश्चन मिलने वाले हैं। ये रहे सारे के सारे सीए वाले क्वेश्चन चल रहे हैं भाई ये, और बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन हैं।
ICAI module, RTP, MTP, previous year questions सारे के सारे अवेलेबल हैं, राइट। मेरे ख्याल से एग्जाम में क्वेश्चन इसी में से आना चाहिए जहाँ तक है। और ये आपके क्वेश्चन है सीएस एग्जामिनेशंस के, फ्रॉम सेक्शन 1 से लेकर 22 तक। पहले चैप्टर में हमने सीए के क्वेश्चन कवर करे और फिर हमने सीएस के क्वेश्चन कवर करे। ये देखो सीएस के क्वेश्चन दिसंबर 17, दिसंबर जून 17, दिसंबर जून 19, दिसंबर 9, जून 11। ये देखोगे अगर आप तो ये देखो प्रैक्टिकल क्वेश्चन, सारे के सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी कवरेज है यहाँ पर हमारे पास। बीस, 2020 का सवाल, 2021 का सवाल, right, with answers, with each and everything is there. जो 2023 का सवाल ये आया है साहब इनका। तो आप अगर देखेंगे तो question bank plus CA Inter की CHARTBOOK, इसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है, गारंटीड है। लॉ में आपके कम से कम 65 से 70 नंबर की गारंटी है। प्लस डाउट सॉल्विंग के लिए Ashish Gupta ऑलवेज अवेलेबल है आपके पास में। मेरे ख्याल से और कोई चीज रिक्वायर्ड नहीं होती है किसी भी एग्जामिनेशन में किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट की तैयारी करने के लिए। अगर आप देखेंगे ये फर्स्ट चैप्टर ही चल रहा है भाई अभी, सेक्शन थ्री ए का क्वेश्चन याद है ना, सेक्शन थ्री ए क्या था, उसका क्वेश्चन है ये, ये सेक्शन 7 का क्वेश्चन है ये, राइट। तो ये सारी चीजें अवेलेबल हैं हमारे पास। अगर आप देखेंगे यार तो मतलब क्या बोलूं मैं इसमें, इतना प्यारा, इतनी मेहनत से Question bank बनाया गया है। डॉक्ट्राइन ऑफ कंस्ट्रक्टिव नोटिस का क्वेश्चन दिसंबर 2022 में आया था सीएस में। तो भाई क्वेश्चन तो आपके में भी आ सकता है ना, दिसंबर 2021 में डॉक्ट्राइन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट का सवाल। पहले आप अपने सीए के, और तैयारी कैसे करना है, पहले आप अपने सीए के Question bank करें, फिर आपके पास समय बचे तो सीएस का भी आप एक बार नजर घुमा लें कि कोई ऐसा क्वेश्चन तो नहीं है जो शायद बहुत इंपॉर्टेंट हो, राइट। तो ये हमारे पास क्वेश्चन पूरा का पूरा रिव्यू है सब। अ, आपको और कोई डाउट होता है तो हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो वेबसाइट पर अवेलेबल है, बुक्स पर अवेलेबल है, आप इस नंबर को नोट डाउन कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम है, कुछ भी पूछना है, ईदर विद CHARTBOOK और Question bank, आप नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मैसेज, व्हाट्सएप, ईमेल कर सकते हैं। अ, वो सारी चीजें अवेलेबल हैं वेबसाइट पर, ईमेल एड्रेस भी अवेलेबल है, राइट। तो ये है हमारा एक short review, but detail review है हमारा किसका, CA Inter का CHARTBOOK का प्लस Question bank का। Thank you.